मैं हमने सीखा था अक्षरों को जोड़ कर लिखना और स्वर किसे कहते हैं, वेंजन को इसे कहते हैं, वेंजन को क्या कहते हैं, और वर्ग कितने हैं, वेंजन के, यह सभी हमने पिछले क्लास में ही जान लिया था, अभी हम जानेंगे संध्या, बैकरन में से हम जानेंगे संध संग्या किसे कहते हैं? यहाँ पर हम अभी लिखें. जैसे कि मैंने यहाँ पर पहले ही लिख दिया है अभी आपको भी उसी तरीके से लिखना है. संग्या किसी वेक्ती वस्तू स्थान प्रानी या गुल्ण को सुचित करने वाले सुचित करने वाले शब्द को हम संग्या कहते हैं किसी वेक्ती वस्तू स्थान प्रानी या गुल्ण को या भाव को भाव को सुचित करने वाले शब्दों को हम संग्या कहते हैं उधारण के लिए रांग टेबल या मेज रही है ठीक है मेज कलम बिली बिली आगरा आगरा प्रेम के लिए रही है और उधारण की लिए और देखिए रां जो है वो वेक्ती आ ठीक है और टेबल जो है कलम जो है यह वस्तू है उसके बाद स्थान जो है स्थान यानि जगा प्लेस जो है वह है आगरा आगरा कह सकते हैं बेल्गम कह सकते हैं दिल्ली कह सकते हैं करनाटका कह सकते हैं आप ठीक है और प्राणी जो है बिल्ली और गुण यह भाव है यहां प्रे में ठीक हैं अभी हम इन सब शब्दों को लेकर एक-एक सेंटेंस बनाएंगें एक-एक वार के बहुए जैसे कि राम ने आम खाया चीक है राम ने आम खाया दूसरा बला है क्या है मेज मेज पर कलम रखा है मेज पर कलम रखा है यहाँ पर राम नाम है और मेज यहाँ पर बस्तू है अब खलम भी हाँ पर वस्तू है ठीक है तीसरा मेज है मेरी मेरी बिल्ली काली है यहाँ पर मेरी बिल्ली काली है यहाँ बिल्ली जो है प्राणी है चीक है दादाजी मुझे बहुत प्रेम करते हैं ठीक है यह हो गए यहाँ पर दादाजी मुझे बहुत प्रेम यहाँ भाव हो गए यह गुड़ हो गए अभी जो है पाचपा वाला है यहाँ पर लिख देते हूं मैंने आगरा में घर लिया है मैंने आगरा में घर लिया है तो यहाँ पर यह हो गया संग्या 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 का उदार्ण यानि कि किसी वेक्ति पर्टिकुलर आप जैसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं इसे नाव किसी वेक्ति वस्तु स्तान या प्राणी या गुणभाव को सूचित करने वाले शब्दों को हम संग्या कहते हैं जैसे कि उदार्ण के लिए हमने बताए कि राम टेबल कलम बिली आगरा प्रेम और एक्सेट्रा चीक है तो यहां पर मैंने उदार्ण के लिए आपको बताए कि राम ने आम खाया राम ने आम खाया इसके बाद मेज पर कलम रखा है ठीक है मेज पर कलम रखा है यानिके टेबल पर कलम पेंड रखा है मेरी बली कली है मेरी बली यानिके मेरी यानिकी माज़र मेरा कली मिली मेरे ग्रैंट फादर मुझे बहुत प्रेम यानिके लब करते हैं इसके पाद मैंने आगरा में घर लिया है मतलब मैंने आगरा जो है वो गाव है वहाँ पे मैंने घर लिया है यहाँ यह हो गया अभी आगले क्लास में हम क्या पढ़ेंगे संग्या तो हो गया आगले क्लास में हम पढ़ेंगे संग्या के प्रकार और प्रकार में भी कौन से कितने प्रकार है संग्या में भी कितने प्रकार है और उन प्रकारों के लिए हमें पूरी पढ़ाई करने पड़ेगी इसलिए हम आगले क्लास में पढ़ेंगे संग्या के प्रकार ठीक है तब तक के लिए आप ये रिवाइस करते रहेंगे धन्यावाई